ये है ना वो।
हाँ हाँ बता रहे सुबह मुझे। पागड़ी वाला।
धर्म प्रेमी सज्जनों तथा आर्य बंधुओं, आप लोगों को मैं प्रातः सूचित किया था कि कल मैंने एक छोटी सी क्लिप बनवाई थी या विचार दिया था, जिसमें परमात्मा की चर्चा, परमात्मा की बात मैंने की थी और वेद का हवाला और प्रमाण ये दिया था कि वेद मंत्र में ईशावास्यमिदं सर्वं यत्किंच जगत्यांग जगत तेन त्यक्तेन भुंजीथा माँ गृधः कस्व सिद्धनम वेद मंत्र है। और इस वेद मंत्र में कितना सरल भाव से भी जो अच्छे हिंदी जानते हैं उनकी भी समझ में आ जाएगी। यहाँ शब्द आया ईशावास्यमिदम, ईश के लिए है। ईशा वास इदम, ईश अर्थात परमात्मा वास करने वाले हैं हर जगह, इदम यहाँ वहाँ जहाँ तहां, इदम सर्वम कहाँ, हर जगह। तो ईश वास करने वाले हैं हर जगह, अर्थात परमात्मा जल में, स्थल में और गगन में, हर जगह परमात्मा मौजूद है। परमात्मा से कोई जगह खाली नहीं। अभी पिछले दिन आप लोगों ने सुना था वो वीडियो जो एक मियाँ जी का था, बरेली का लड़का, वो रिकॉर्डिंग मैं आप लोगों को दिया था और उस पर मैं वीडियो बनाया भी था और मैं यही बताया था कि दुनिया वालों ने परमात्मा को मानव समझ रखा है, इंसान समझ लिया है, इंसान मान लिया है, जिस कारण ये धोखा हो रहा है। पर परमात्मा इंसान नहीं है, मनुष्य जैसा नहीं है, इसलिए धोखा हो रहा है। क्या धोखा हो रहा है? कि परमात्मा को मानव समझने से धोखा है। क्योंकि परमात्मा किन किन चीजों से दूर है वो देखिए। परमात्मा रूप, रस, गंध, शब्द और स्पर्श, जिसे हम पांच ज्ञानेंद्रिय कहते हैं, ऐसे पांच ज्ञानेंद्रियों से परमात्मा दूर है, अर्थात ये ज्ञानेंद्रिय परमात्मा को छू नहीं सकता। परमात्मा को राग, क्लेश, द्वेष, अविद्या, अस्मिता आदि परमात्मा को छू नहीं सकता। और ये सब मनुष्य में निहित है, मनुष्य के साथ जुड़ा हुआ है।
तथापि अगर हम परमात्मा को मानव समझेंगे तो धोखा होगा। इसलिए वेद मुकद्दस में परमात्मा का परिचय देते हुए परमात्मा का यही उपदेश आया है कि ईशावासमिदम सर्वम यत्किंच जगत्यांग जगत तेन त्यक्तेन भुंजी था माँ गृध कस्य सिद्धनम। वह ईश वास करने वाला है हर जगह, उससे कोई जगह खाली नहीं। और परमात्मा ने जिन चीजों को दिया है प्रकृति इस ब्रह्मांड के अंदर में, वो सब चीजें जो परमात्मा ने मुहैया कराई हैं वो केवल और केवल प्राणी मात्र के लिए। तो प्राणी मात्र के लिए ये वायु, जल, आकाश, पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा आदि आदि जितना जो कुछ भी है वो प्राणी मात्र के लिए है, लेकिन उपदेश प्राणी मात्र के लिए नहीं है। उपदेश परमात्मा का केवल और केवल मानव मात्र के लिए है। ये भी मत समझिएगा केवल उपदेश आर्य समाजियों के लिए दिया है या सनातनियों के लिए दिया या भारतवासियों के लिए, नहीं, परमात्मा पर पक्षपात का दोष लगेगा। इसलिए परमात्मा यथेमं वाचम कल्याणी माँ बदानी जनभ्या, वेद में आया है ये कल्याणी वाणी मानव मात्र के कल्याण के लिए है। तो परमात्मा ने इस ब्रह्मांड में जिन नियामतों को, जिन चीजों को रखा, जिन सामानों को रखा, जिन सामानों को दिया, जिन चीजों को दिया है, वो किसके लिए दिया? मनुष्य मात्र के लिए और मनुष्य मात्र को भोगने के लिए दिया है। और कुछ लोग इसका अर्थ करते हैं कि भोगो मत, नहीं, भोगो मत नहीं, ऐसा नहीं है। भोगो, लेकिन भोग में त्याग हो, अर्थात हमें जीने के लिए खाना है, खाने के लिए जीना नहीं है। यानी भोगना जीने के लिए है, लेकिन भोगने के लिए जीना नहीं है, वो गलत होगा। तो यहां जो शब्द आया ईशावासमिदम सर्वम, वो परमात्मा के लिए आया है। पर दुर्भाग्य की बात यह है कि जिन लोगों ने परमात्मा को जाना ही नहीं, जिन लोगों ने परमात्मा के बारे में कुछ भी ज्ञान नहीं रखते और परमात्मा के नाम से अनाप शनाप बोलते रहते हैं। कल रात को उसी पादरी का फोन आया मेरे पास। उसी पादरी का मैं इसलिए कह रहा हूं कि आप लोग वाकिफ हैं उस पादरी से। कैरी जिसका नाम है, केरला का रहने वाला है, जो मेरे सामने आपके पांव पड़ता हूं, गिड़गिड़ाता हूं, नाक रगड़ता हूं, ये सब कहा है, उसी की आवाज में मैंने आप लोगों को सुनाया।
और वही पादरी कल कह रहा है मुझे रात को, जब मैं वीडियो बना करके दिया उसके थोड़ी देर बाद, क्या आपने अभी बोला वो ईशा वासमिदम, आपने बोला वो ईश है, वही ईश है, वही ईशु है। मैंने कहा अरे मूर्खानंद, वहां ईसा है, दंत सा है, बड़ी ई और दंत सा डंडा ईसा, और यहाँ ईशा, ईश, ईशा वासमिदम, ईश यहाँ परमात्मा के लिए आया है। ईश और ईश दोनों एक है क्या? तालव्य मदन शाह दंत तीन सा है, और एक को हटाकर दूसरा लगाएंगे अर्थ बदल जाएगा। जैसा सब छोटा सा से है, सा और बा यानी सरलता वाला सा से है, दंत सा से है, एक सा है दांत से उच्चारण करने वाला, एक शा है जो तालु से उच्चारण करने वाला, और एक शा है मूर्धन्य शा जिसको बोलते हैं मूर्धा से उच्चारण करने वाला। अब ये इस उच्चारण का भेद अगर नहीं जाना, इस उच्चारण को कहां से करना है, मुंह के अंदर से कहां से इस अक्षर को निकालना है, अगर उसको नहीं जाना तो ऐसे लोग अज्ञानी हैं। और इसको ऋषि देव दयानंद ने वर्ण उच्चारण शिक्षा में बहुत सुंदर ढंग से दिया है। तो जैसा सब, सब के माने होता है समूह, सब जने, सब लोग, और सब तालवेशा, उसको दंत सा को हटाकर तालवेशा लगा दिए, सब माने मुर्दा, तो अर्थ बदला कि नहीं बदला? पर इन मूर्खों को क्या जाए जो अपने को पादरी कह रहा है। और वो कहा था ना कि लोग हमें फादर कहते हैं, तो मैंने फौरन उसको बोला कि भाई लोग तुझे फादर कहते हैं और तू मेरे पास गिड़गिड़ा रहा है, मैं तेरा फादर हूं, तो इसका मतलब तमाम ईसाइयों का मैं ग्रैंडफादर ठहरा। ये मैं बोल चुका हूं। तो मैंने निवेदन किया कि कितनी बड़ी मूर्खता है इन लोगों में, जरा ये गौर कीजिए। और मूर्खता किस आधार पर किए जा रहे हैं? परमात्मा के बारे में जिसको जानकारी नहीं है, परमात्मा हुलुलुया हुलुलुया खाली चिल्ला रहे हैं, कौन हुलू और कौन लुइया वो, वो नहीं जानते। हुलुलुया से क्या मतलब है परमात्मा का? यहोवा से क्या मतलब है परमात्मा का? जो परमात्मा जन्म ले रहे, अगर परमात्मा जन्म लिए हैं तो जन्म मनुष्य का होता है, जीवात्मा का होता है, परमात्मा का नहीं। इतना जरूर ध्यान रखना चाहिए। और अगर ये कहें कि बाइबल वाले कि परमात्मा ने जन्म नहीं लिया, तो परमात्मा अगर जन्म नहीं लिया लेकिन अपना संतान जन्म किया दिया, वो भी बिना बाप का, ये तो काम गॉड का है, यहोवा का है, हुलुलुया का है, अल्लाह का भी है। सूरा अंबिया आयत नंबर 91 खोल करके देखे कोई, वल्लती अहसनत फरजहा फनफखना फीहा मिन रूहिना वजअलनाहा वबना आयातन लिल आलमीन कहा।
जिसने सतीत्व की रक्षा की, उसके अंदर में फूंक मार करके गर्भवती पर क्या तमाशा यार। असल में ये हुआ क्यों जानते हैं आप लोग? हिंदुओं ने भी बोला है, सूर्य के किरण से कुंती गर्भवती हुई। ये नहला पर दहला इस तरीके से एक दूसरे पर चला है। लेकिन मैं कुछ और कहना चाहता हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ईशावासम इदम सर्वम जो शब्द आया है, वो ईश वास करने वाला हर जगह। अब उसी ईश को अगर हम ईसा के नाम से लें, यीशु के नाम से बताएँ, तो कितनी बड़ी मूर्खता और धूर्तता भी है। ये हिंदुओं को धोखा दे रहा है और हिंदू ना समझ कौन है? हिंदू पहले से ही ना समझ है, ना समझ भी ठीक उस तरीके के लिए ये भोले हैं, इनको भेद नहीं आता। और मुसलमान और ईसाई दोनों मिलकर के हिंदुओं को ही मूर्ख बना रहे हैं। जैसा जाकिर नाइक का पर्दाफाश आप लोगों ने देखा वो सुदर्शन न्यूज चैनल में मेरा, उसमें जाकिर नाइक ने क्या किया है? जाकिर नाइक ने भी यही किया है। स्वस्ति वाचन के एक मंत्र आता है, मुरुगाय मद्द यूयम पाता स्वस्तवी सदाना। तो मुरुगाय मद्द का अर्थ जाकिर नाइक ने बताया किया है, उसका अर्थ कि मुर्गा काट कर खाना चाहिए, मुर्गा मारकर खाना चाहिए। अरे इन मूर्खों को क्या बताया जाए भाई, तुम संस्कृत का सा जानते, संस्कृत पढ़ोगे दूर की बात है, तुम पहले स्वर बताओ, स्वर। मैंने कयामत तक इन लोगों को समय दे रखा है कि स्वर बता दे, स्वर किसको कहा जाता है। जब तुम स्वर ही नहीं जानते हो, उसके अलिब्बे ही नहीं जानते हो, तो तुम खाक पढ़ोगे? ये दुर्भाग्य है। और हमारे हिंदू घराने के लोग भी चुपचाप सुन रहे हैं। ये हम दो चार लोग ही लगे हुए हैं जो इन लोगों को जवाब दे रहे हैं, वरना कौन इसको देखता था पहले। हम दो चार युवा हमारे साथ जो लगे हुए हैं वही लोग जवाब दे रहे हैं, वरना ये तो जो मन में आए इसी तरीके से तो ईसाई और मुसलमानों का बोलबाला भारत में इसी तरीके से हुआ है और आज भी वही तरीका अपनाए हुए हैं। इसलिए मैं यहाँ निवेदन करना चाहता हूं आप लोगों से, और वो निवेदन ये है कि ये ईश परमात्मा है, ईसा नहीं है। और ईसा जन्म ले रहा है, मां के उदर से जन्म ले रहा है, पर बाप का अता पता नहीं है, और वो भी मां कुंवारी अवस्था में। और उसी ईसा को अगर ईश मान लिया जाए, परमात्मा मान लिया जाए, तो कितना बड़ा धोखा हो रहा है देखिएगा। अगर ईसा को परमात्मा मानेंगे आप तो मरियम को क्या मानना पड़ेगा?
परमात्मा की माँ। और परमात्मा अजन्मा बताया गया है। परमात्मा अजन्मा है जिसको जन्म लेना नहीं पड़ता। तो जो परमात्मा जन्म नहीं लेते हैं, जो परमात्मा अजन्मा है और उसको किसी व्यक्ति के नाम से उसी को व्यक्ति बना दिया जाए तो कितना बड़ा धोखा है। इसलिए मैं ये निवेदन करना चाह रहा हूँ और ये निवेदन करने के लिए मैं बैठा हूँ आप लोगों के बीच कि हमारे दुनिया के लोग कितने भोले हैं कि सच्चाई को जानना नहीं चाहते, सच्चाई को जानना नहीं चाहते कि ठीक है भाई कोई जानकारी दे रहा है तो सुन लो, सुनने से भी तो पता लगेगा, और सुनना भी नहीं चाहते। ये कितने बड़े आलसी हैं, प्रमादी हैं, ये भाव में बह जाते हैं। और यही कारण पड़ा कि लोग ईश्वर पर हाथ साफ करना चाहते हैं, जो कभी भी संभव नहीं है। और हिंदू में ज्यादातर यही कमबख्ती है कि हिंदू अपने देवी देवता को पूजने के बाद भी इनकी तृप्ति नहीं होती। ये हिंदू उस मजार में जा पहुंचता है जिस मजार में इस हिंदू के पिता का कातिल ही क्यों ना सोया पड़ा हो। तो जो हिंदू के पिता का कातिल सोया है मजार में, और ये हिंदू उससे मांगने के लिए जा रहा है। क्या मांगने के लिए जा रहा है भाई? क्या मांगने के लिए जा रहा है हिंदू? और जिनका है वो वो, वो तो जाते नहीं है, हिंदू ही जाते हैं। और जिनका है वो जा करके क्या कहते हैं देखिएगा, तेरे दरबार से खाली नहीं जाऊंगा ऐ अजमेर वाले ख्वाजा, ऐ अजमेर वाले ख्वाजा, तेरे दरबार से खाली नहीं जाऊंगा। अजमेर वाले ख्वाजा तेरे दरबार से खाली नहीं जाऊंगा। अरे वो देने लायक होता तो क्या वो उसके अंदर में हवा पानी बदलने के लिए गए हैं? अगर वो देने लायक होता तो वो बाहर निकल के नहीं आते। और मूर्खों के पास अकल हो तब तो विचार करेंगे इस पर। इन मूर्खों के पास अकल नाम की कोई चीज नहीं है। इसीलिए मैंने निवेदन किया कि परमात्मा से अगर हम अपना सानिध्य लाभ करना चाहते हैं परमात्मा का, तो परमात्मा का सानिध्य लाभ करने के लिए हमें जानना पड़ेगा परमात्मा को। परमात्मा को जाने बिना परमात्मा का पाया जाना, परमात्मा का सानिध्य लाभ करना, परमात्मा के उपदेशों को आत्मसात करना संभव नहीं होगा। इसलिए हमें ये जानना पड़ेगा, बहुत ज़रूरी है। कौन है परमात्मा? अगर परमात्मा को हम जान नहीं रहे हैं, जानना नहीं चाहते हैं तो धोखा हो रहा है। और परमात्मा को जानने का काम केवल और केवल मनुष्य के पास है। मनुष्य ही जान सकता है परमात्मा को, अन्य कोई पशु, अन्य कोई जीव जंतु परमात्मा को जान नहीं सकता। इसलिए मैंने निवेदन किया, फिर याद रखिएगा कि परमात्मा रूप, रस, गंध, शब्द और स्पर्श, इन पाँच चीज़ों से दूर है। परमात्मा राग, क्लेश, द्वेष, अविद्या, अस्मिता आदि से भी दूर है। अगर अविद्या हो परमात्मा में तो परमात्मा का होना संभव ही नहीं है। अगर पक्षपात हो परमात्मा में, पक्षपात करे तो भी परमात्मा का बनना संभव नहीं है, परमात्मा का होना संभव नहीं है। पक्षपात क्या? पक्षपात ये कि किसी को जिसको चाहे बेतहाशा दे या जिसको चाहे ना दे, ये पक्षपात है। जिसको चाहे कम दे, जिसको चाहे ज़्यादा दे, ये पक्षपात है। जिसको चाहे बख्श दे और जिसको चाहे माफ़ कर दे, ये सब पक्षपात है। तो परमात्मा मनुष्य नहीं हो सकते और परमात्मा का इच्छा भी नहीं हो सकती। पर यहाँ उपदेश आया है, माशा अल्लाह कान लम यशा लम यकुन, अल्लाह जो चाहता है वही होता है, अल्लाह जो नहीं चाहता नहीं होता। तो इन लोगों को मैं कई बार कह चुका हूँ कि अल्लाह जो चाहता है वही होता है, अगर ये शब्द ठीक है, ये वाक्य सही है। हाँ हरीश बाबू, मैं आप लोगों के लिए कुछ बोल नहीं रहा हूँ, आप सब जुड़ गए हैं पहले से, मैं देख रहा हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। मैंने निवेदन किया कि परमात्मा को जाने बिना परमात्मा का सानिध्य लाभ करना संभव नहीं होगा। इसलिए मनुष्य मात्र के लिए कर्तव्य है कि परमात्मा कौन है हम उसे जाने, समझें। तो परमात्मा की ये इच्छा कभी नहीं होती। माशा अल्लाह कान लम यशा जो चाहता है सो करता है, जो चाहता है वो होता है। अल्लाह यशा अल्लाह जमिया, अल्लाह अगर चाहते हैं चंद मिनटों में बेदीनों को दीन में मिला सकते हैं। अगर अल्लाह चाहते हैं बेदीनों को दीन में मिला सकते हैं तो अल्लाह को मना किसने किया? पर कम से कम ये हिंदू मुस्लिम झगड़ा तो ना हो। कश्मीर में जो तांडव हो रहा है या धरती पर या तत्र जहाँ जो तांडव हो रहा है ये तो ना हो। अल्लाह कर सकता है अगर ये मान्यता सही है। अल्लाह अगर कर सकता है तो ये ज़िम्मेदारी किसकी है? अल्लाह की है या नहीं? अल्लाह क्या खूरेजी देखना चाहते हैं या हिंदू मुसलमान एक दूसरे से किस तरीके से लड़ाई करें ये देखना चाहते हैं? किस लिए नहीं करते? और एक बात मैं कहना चाहूँगा कि अल्लाह अगर जो चाहते हैं वही होता है तो भारत के सैनिकों द्वारा पाकिस्तान में जो सैनिक स्ट्राइक हुआ, क्या वो अल्लाह ने चाहा?
मैं तो हाफिज सईद के लिए भी कहा था, आज आप लोगों के लिए कह रहा हूँ। और बताए भारतीय मुसलमान जो दारुल कजा दारुल कजा चिल्ला रहे हैं, क्या इस्लाम के नुमाइंदा हैं, वो बताएँ इस बात को कि अल्लाह जो चाहता है वही होता है। तो ये बात अगर सही है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट सही है कुरान के मुताबिक या अकॉर्डिंग टू कुरान, तो क्या अल्लाह ने चाहा भारत के सैनिकों द्वारा पाकिस्तान में सैनिक स्ट्राइक किया गया, या अल्लाह ने चाहा? और अगर अल्लाह ने चाहा तो फिर मोदी को कोस क्यों रहे भाई? मोदी पर दोष क्यों लगा रहे? और अल्लाह ने चाहा तब मोदी प्रधानमंत्री बने, तब भी तुम राजी नहीं। <laughs> तुम्हारा मंशा क्या है, यही तो समझने की बात है कि तुम्हारा मंशा क्या है ये भी तुम जाहिर नहीं कर रहे हो। और तुम्हारी मान्यता ये है, तुम्हारे कुरान के मुताबिक मान्यता तुम्हारी ये है कि अल्लाह जो चाहता है वही होता है। तो अल्लाह अगर नहीं चाहता होता तो मोदी भारत के प्रधानमंत्री कैसे बनते? ये अल्लाह की इच्छा है कि नहीं है? इसलिए याद रखना मेरे भाइयों, अल्लाह की इच्छा हो सकती है लेकिन परमात्मा की नहीं। परमात्मा इच्छा आदि गुणों से रहित है। परमात्मा सदा सर्वदा एक रस में रहने वाले हैं। परमात्मा के अंदर में तब्दीली नहीं आती, चेंजिंग नहीं आता, परिवर्तन नहीं आता। इसलिए ऋषि दयानंद ने परमात्मा का नाम गिनाते बताते हुए एक शब्द में उठाकर धर दिया है, परमात्मा तीन गुण वाला है, वो सत्य है, चित्त है और आनंद स्वरूप है, जिसको हम सच्चिदानंद कहते हैं। तो परमात्मा सत्य है, चित्त है और आनंद स्वरूप है। परमात्मा आनंद से वंचित नहीं होते और परमात्मा में तब्दीली आएगी तो परमात्मा नहीं बन सकता, परमात्मा का होना संभव नहीं है। इसलिए परमात्मा सदा सर्वदा एक रस में रहते हैं और सच्चिदानंद स्वरूप होने के कारण ही परमात्मा निराकार है। ध्यान से सुनना, परमात्मा निराकार किस लिए है? वो सत्य, चित्त और आनंद स्वरूप तीन गुण होने के कारण ही परमात्मा निराकार है। परमात्मा का साकार होना संभव नहीं, क्योंकि परमात्मा साकार हो जाए तो परमात्मा एक देशी हो जाएँगे, एक स्थान विशेष के लिए हो जाएँगे। परमात्मा का सर्वव्यापक होना संभव नहीं होगा। और यही सर्वव्यापकता, सर्वव्यापकता की बात यहीं से शुरू हुई है, ईशावास्यमिदम सर्वम। तो परमात्मा की सर्वव्यापकता को यहाँ दर्शाया जा रहा है। और परमात्मा निराकार होने के कारण परमात्मा साकार हो जाए तो परमात्मा के अंदर में ये खूबी नहीं होगी, परमात्मा के अंदर में ये गुण नहीं होगा। इसलिए परमात्मा निराकार ही है, साकार नहीं। कुछ लोग ये ख्याल रखते हैं वो साकार भी है और निराकार भी है। बोले क्यों? वो साकार इसलिए है कि वो सगुन है और निराकार इसलिए है कि वो निर्गुण है। ऋषिवर देव दयानंद को धन्यवाद दीजिए, उन्होंने इसी का स्पष्टीकरण देते हुए कहा कि है दुनिया के लोगों, परमात्मा निराकार ही है, साकार नहीं। हाँ, परमात्मा में दो विरोधी गुण अवश्य है, क्या? सगुण और निर्गुण। वो सगुण भी है और निर्गुण भी है, दो विरोधी गुण है, और वो परमात्मा में होना संभव है, किसी अन्य में नहीं। तो सगुण का परिभाषा क्या है उसको जानना होगा। सगुण शब्द का अर्थ होता है गुण सहित, सगुण गुण वाला, जो गुण उसमें है। तो परमात्मा में गुण क्या है? परमात्मा में गुण है सृष्टि की रचना करना, उसको स्थिति में लाना, उसका प्रलय कर देना, मनुष्य मात्र के किए हुए कर्मों का फल देना, ऐसे कामों में परमात्मा सगुण है। और निर्गुण, हल चलाने में परमात्मा निर्गुण है, संतान उत्पत्ति करने में परमात्मा निर्गुण है, शादी करने में परमात्मा निर्गुण है, माँ के उदर से जन्म लेने में परमात्मा निर्गुण है, राग द्वेष इच्छा आदि गुणों को नहीं रखते, इससे वो निर्गुण है। ये सगुण और निर्गुण का परिभाषा है। लेकिन सगुण और निर्गुण का माने ये नहीं है कि साकार और निराकार, ये सर्वथा गलत है। इसलिए सगुण शब्द का अर्थ ऋषि दयानंद ने दर्शाया अपने अमर ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश में, सगुण गुण सहित, निर्गुण गुण रहित, जो गुण उसमें नहीं है। अब परमात्मा सगुण है, जो परमात्मा में खूबी है कि परमात्मा सगुण इसलिए है कि वो उस काम को करता है, अंजाम देता है। जैसा मैंने बताया कि सृष्टि की रचना करने में परमात्मा सगुण है और इसको स्थिति में लाने में भी परमात्मा सगुण है, प्रलय करने में भी परमात्मा सगुण है और हल चलाने में परमात्मा निर्गुण है, संतान जन्म देने में परमात्मा निर्गुण है और खुद जन्म लेने में परमात्मा निर्गुण है। अर्थात यहाँ एक बात ध्यान जरूर रखना, ये कुरान और बाइबल वाले नहीं जानते इस सच्चाई को। कुरान और बाइबल वाले इस सच्चाई को जानते होते तो ऐसी बातों को न करते। मैं दावा के साथ कह रहा हूं। आप कहेंगे क्या नहीं जानते? यही नहीं जानते कि इंशाअल्लाह कहाँ फिट हो रहा है, क्योंकि मानवकृत कार्य परमात्मा का नहीं है, ये अल्लाह का है। जब मानवकृत कार्य अल्लाह का हो सकता है लेकिन परमात्मा का नहीं है। परमात्मा मानवकृत कार्य को नहीं करते।
क्योंकि उसके मर्यादा के विपरीत है, उसके शान के खिलाफ है और परमात्मा ऐसे काम नहीं करते, क्योंकि ऐसे काम को अगर परमात्मा करने लगे तो परमात्मा का होना भी संभव नहीं होगा। याद रखिएगा। इसलिए परमात्मा मानवकृत कार्य नहीं करते। जब परमात्मा का मानवकृत कार्य नहीं है तो फिर ऐसे परमात्मा को हर जगह घसीटना, अल्लाह की इच्छा, अल्लाह की मर्ज़ी, माशा अल्लाह, इंशा अल्लाह, ये सब दोषपूर्ण बातें हैं। जैसा मैं और सरलीकरण कर रहा हूँ, एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूँ, छोटा सा उदाहरण दे रहा हूँ। जैसा देखिए काम किस तरीके से बटा हुआ है कि हम इंसानों का और
नमस्ते जी कैसे हो? वीडियो चालू।
ये इंसान का और परमात्मा का काम कैसा बटा है देखिएगा। इंसान का काम जहाँ खत्म होता है वहाँ परमात्मा का शुरू होता है। आप कहेंगे कैसा? तो हम जहाँ चाहेंगे वहीं देख पाएँगे इसको। खेती करते हैं जो लोग, तो जो खेती करते हैं पहले उनको जमीन को तैयार करना पड़ता है या परमात्मा तैयार करके देते हैं? जमीन तैयार करना पड़ता है। किसको? खेती बोने वाले को, अर्थात इंसान को, मानव को। जमीन तैयार किया, खरपतवार घास फूस बाहर निकाल के फैला फेंका। तो यहाँ पर भी ठीक वही है, जो अविद्या है उस अविद्या को दूर करना पड़ेगा। पहले अविद्या को दूर किए बिना विद्या की प्राप्ति हो नहीं पाएगी। यानी विद्या को प्राप्त करने के लिए अविद्या को ऋषि दयानंद ने तो साफ शब्दों में लिखा, अविद्या का नाश विद्या की वृद्धि करनी चाहिए। आर्य समाज के आठवां नियम में ऋषि लिखा है। तो अविद्या का नाश जब तक आप नहीं चाहेंगे तो विद्या की वृद्धि नहीं हो पाएगी। तो खेती करना हम मानव का काम है। हम धान बोए, गेहूँ बोए, कोई अनाज लगाए, पेड़ लगाए, पौधा लगाए, कुछ भी। लेकिन बंधु जिम्मेदारी के साथ सोचना, समझ करके देखना कि जब हमने गेहूँ बोया, धान बोया, बोने के बाद वहाँ आप परमात्मा का काम शुरू हो गया है। एक गेहूँ के पौधे से वो कितना गेहूँ निकलता है, क्या उस उन गेहूँ को लगाने का काम इंसान का है? कर सकता है इंसान? यहाँ नहीं कहेंगे तो बात बनेगी नहीं, वहाँ एक शब्द और जोड़ना पड़ेगा, हरगिज नहीं, कदापि नहीं। क्यों? यही तो काम बटा है। मानव नहीं कर सकते इस काम को, मानव के बस की बात नहीं है वो। और मानव वाला काम परमात्मा नहीं। ये जैसा संतान जन्म देना, अब देखिए संतान जन्म देते हैं पिता, लेकिन माँ के उदर में वो संतान जो पल रहा है वो माँ भी नहीं जानती। अगर माँ जानती होती तो फिर अल्ट्रासाउंड कराने का क्या काम था।
माँ नहीं जानती उसको कि बेटा है, बेटी है, कितना बड़ा हुआ, कितना बड़ा नहीं हुआ। लेकिन कुरान इससे भी सहमत नहीं देखा। कुरान में अल्लाह ने कहा कि माँ के उदर में उसमें रूह नहीं रहता। अरे मूर्ख लोगों, माँ के उदर में अगर रूह नहीं था बच्चे में तो बच्चे का हरकत माँ के उदर में कैसा हो रहा है, माँ के उदर में बच्चा हरकत कैसे कर रहा है, किस तरीके से कर रहा है। और माँ उस बच्चे की हरकत से भी परेशान होती है और माँ की जो भोजन माँ करती है उस नस नाड़ी के माध्यम से उस बच्चे को मिल रहा है। अगर उसमें रूह ना हो तो क्या वो बच्चा जीवित रह सकता है पेट में? ये मूर्खतापूर्ण बात है। इसीलिए हम मानव कहलाने वाले, मानव जो हमारा नाम पड़ा, मानव नाम इसलिए पड़ा। शास्त्र का कहना यह है, मत्वा कर्मणि सिद्धति, मनुष्य वो है जो विचारवान है, विचारशील है, विचारपूर्वक काम करता है, इसलिए हमारा नाम मनुष्य पड़ा। अब हम मनुष्य होकर भी इन सच्चाई को ना जाने, इस सच्चाई को तिलांजलि दें, इस सच्चाई को दूर कर दें, इस सच्चाई से अपने को दूर कर लें, तो ये मानवता पर कुठाराघात हो रहा है। तो हमें पहले मानव बनना पड़ेगा। इसीलिए तो वेद में उपदेश आया, मनुर्भव। मानव कोई बन करके नहीं आया, मानव बनना पड़ता दुनिया में आकर। इसका एक छोटा उदाहरण और दे रहा हूं। मानव दुनिया में आकर के कैसा बनना पड़ता है वो देखिए जरा। आपसे या आप लोगों से मैं ये पूछूं कि लोहा कहाँ तैयार होता है, कहाँ बनते हैं लोहा? तो आप सब कहेंगे खदान में, है ना। अब माइक है लोहे का, या मेरे सामने ये जो लैपटॉप आपने रखा है इसमें भी सब लोहा आदि और पीतल तांबा क्या क्या सामान भरा पड़ा है, और सब ये खनिज पदार्थ है। खनिज पदार्थ होने के कारण लोहा खदान में बना, लेकिन खदान से जब निकाला गया उसका नाम माइक नहीं था, उसका नाम लैपटॉप नहीं था, उसका नाम कोई और औजार नहीं था। कब तक? जब तक उस लोहे को संस्कारित नहीं किया गया। अर्थात वहां लोहा को वहां से निकालकर उसके ऊपर आपने संस्कार डाला, उसे संस्कारित किया, और संस्कारित करने के बाद ही उसका नाम लोहा पड़ा। तो यहां पर भी जब हम धरती पर आए, हम मनुष्य नहीं आए। जब तक हमारे ऊपर संस्कार ना चढ़े, जब तक हमें संस्कारित ना किया जाए, जब तक हमारे ऊपर संस्कार ना डाला जाए, हम मानव नहीं है। क्या हम यही समझते हैं कि हाथ पांव आंख कान नाक शरीर रखने का नाम मानव है, या कपड़ा पहनने का नाम मानव है? नहीं, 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 सवाल ही पैदा नहीं होता। मानव उसी को कहा जाता है जो मननशील होकर अन्यों के सुख दुख लाभ और हानि का समझने वाला हो।
उसको मनुष्य कहा जाता है। ऋषि देव दयानंद ने अपने अमर ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश के अंतिम में स्वमंतव्य मंतव्य प्रकाश में लिखा है। इसलिए अब मानव के लिए कर्तव्य बन गया, मानव के लिए फ़र्ज़ बन गया, मानव के लिए ज़रूरी हो गया वो परमात्मा को जानना, क्योंकि परमात्मा को जानने का काम केवल और केवल मनुष्य का है। कोई जीव, जंतु, पशु, पक्षी परमात्मा को नहीं जान सकता। प्रयास करने पर भी नहीं जान सकेगा। याद रखना, जो पशु पक्षियों को या और जानवरों को, जीव को आप ट्रेनिंग दे रहे हैं, और कई बार जब हवाई जहाज़ में सफ़र करते हैं, राजधानी में सफ़र करते हैं तो कुत्ता घुमाया जाता वहाँ। विस्फोटक पदार्थ है कि नहीं है, या कोई असामाजिक तत्व किसी तरीके से कुत्ता सुनकर बताता है। अब यही काम आप मानव से लेंगे, कोई इंसान होगा इस काम को कर रहा है, और जो उसमें चेकिंग करने के लिए गया उसका दोस्त ले जा रहा है, तो छोड़ेगा या पकड़ेगा? इससे अंदाज़ा लगा लीजिए, वो नहीं पकड़ेगा, उसे छोड़ देगा वो। लेकिन कुत्ता ये काम नहीं करेगा, तो कुत्ता वफादार है, और कुत्ता वफादार होने के बावजूद भी कहा जा रहा है उल्लू क्या तुम, शुक्लो क्या तुम, तमीज क्या तुम, वह परमात्मा वेद मंत्र में ही आया है ये सारा उपदेश कि उल्लू ना बनो, कुत्ता ना बनो। अब कुत्ता क्यों ना बनो, तो देखिएगा वफादार जानवर है। कुत्ता आपके घर से एक रोटी उठा कर ले लिया तो वो छुप करके खाएगा, आपके सामने खाएगा नहीं वो, और आप रोटी तोड़ करके उसको देंगे वो आपके सामने खाएगा। इसीलिए परमात्मा ने सारा उपदेश मनुष्य के लिए दिया है कि आए मानव, तुम मानव तो इसी काम के लिए हो, और यही मानवता तुमसे छुट जावे तो मानव कहलाने के हकदार अधिकारी नहीं बनोगे। इसलिए हमें पहले परमात्मा को जानना पड़ेगा। परमात्मा को जाने बिना हम परमात्मा के सानिध्य को लाभ नहीं कर सकते, ये जरूरी हो गया है। अब दुर्भाग्य ये है कि परमात्मा को हमने जानने का प्रयास ही नहीं किया, और जिसके मन में जो आया वो उसी को परमात्मा माने बैठे। और विशेषकर ये बीमारी हिंदुओं में ज्यादा है। हिंदू तो ये सड़क चलेंगे, वहां पर एक ईंटा रख करके उसमें फूल चढ़ा दीजिए, वो उसी को ही पूजने लगेंगे। लेकिन बंबई की महिलाओं को छोड़कर बोल रहा हूं। तो मैंने निवेदन किया कि ये सब काम हो रहा है, मनुष्य के द्वारा हो रहा है, केवल इतना ही। देखिए कितनी, आप किसी बंबई में एक तिवारी जी रहते हैं, वो तिवारी जी है जौनपुर के रहने वाले। आज से चार दिन पहले मुझे फेसबुक में लिखा, तो मैंने उनको बोला कि आप कैसे शास्त्री हैं? तो बोले मैं शास्त्री हूं, मैं एस्ट्रोलॉजर हूं।
ज्योतिष शास्त्री हूँ। तो मैंने कहा, ज्योतिष विद्या आती है आपको? बोले हाँ। मैंने कहा, ईमानदारी से बताइए, आप ज्योतिष विद्या के माध्यम से बता पाएँगे? बोले हाँ। मैंने कहा, उन्नीस में प्रधानमंत्री कौन बनना है, राहुल या राहुल का बाप? छोड़ के भाग गया। अब यही परेशानी है हम मानव के साथ। हम हम मानव कभी भी इस सच्चाई को जानने का प्रयास नहीं कर रहे हैं और ना जानना चाहते हैं। कोई अगर आपको जानकारी देना तो उसे भी मुँह मोड़ लेते हैं, अरे ये तो कम्युनल है। <laughs> ये हो रहा है। यानी परमात्मा की बात जो करे, परमात्मा की जानकारी जो दे, वो कम्युनल हो गया। हाँ विष्णु शर्मा जी नमस्ते, बहराइच सिंह जी जी जी। हाँ आपका गाजी सालार, देखिए वो क्या गाजियाबाद, वो क्या नाम है, बहराइच में सैयद सालार और गाजी, गाजी जबकि सैयद सालार के साथ उनकी लड़ाई हुई, और ये वही पासवान परिवार का है जो इसमें ये रामविलास पासवान है, पासवान है, दो पद तक नहीं गया, केवल वन पास है। ये उसी के परिवार के, और इसी के परिवार वाले वहाँ राजा सुहेल देव के नाम से कुछ नहीं, और वहाँ गाजी के मजार बनाए गए, और ये इसी परिवार के लोग उनको जाकर के पूज रहे हैं, हिंदू हिंदू। वैसे आप लोगों को छोड़ करके मैं ये हिंदू ही नहीं पूछते हैं। आइए बताइए कि क्या लेने के लिए गए वहाँ पर, और ये सब मानवता पर कुठाराघात हो रहा है। इसीलिए मैं ईश्वर के बारे में कह रहा हूँ कि जो ईसाई लोग ये कह रहे हैं, आज तो ज्ञानी चंद ये पास्टर मेरे पीछे चार साल तक पड़े थे। आप लोग जितने भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं सबको पता है कि मुझे क्या क्या प्रलोभन दिया गया, ये देंगे वो देंगे आदि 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 आदि, क्या क्या किया। मैं सारा उजागर किया हूं, आपको फेसबुक में भी पकड़ाया हूं, व्हाट्सएप में भी पकड़ाया हूं, नेट के माध्यम से सबको आप लोगों को जानकारी दी। पचास हजार अमेरिका डॉलर का ऑफर किया मुझे, और उनमें से एक पादरी को जिसका नाम तरसेम मसीह था, वो उसको तरसेम चंद बना दिया हूं। और ये लोग क्या करते हैं कि दुनिया को पागल बनाते हैं दवाई खिलाकर। तो आज सुबह पास्टर ज्ञानी चंद कल रात लिखा कि हमसे निपट लो पहले। भाई तुमसे निपटेंगे कैसे? निपटा अगर तुम तुम तो हो हरियाणा के, कैथल के रहने वाले हो पास्टर ज्ञानी, पर तुम हो अज्ञानी लेकिन अपने को ज्ञानी बता रहे हो, और ज्ञान तुम में है नहीं। तो मैंने कहा कि अब तुम समय दो। मैं तो मार्च महीने में समय दिया, अप्रैल में समय दिया, जून में समय दिया, जुलाई में समय दिया, अगस्त में समय दिया, अब सितंबर 18 को भी समय दिया था जुबैर अहमद को। आया नहीं मेरे सामने कोई, और ना आने की हिम्मत। मैं तो कयामत तक समय दे रखा हूं। मैं जो सवालों को पूछ रहा हूं उसको लाओ ना, उसका जवाब लाओ ना। आज तक किसी में हिम्मत नहीं हुई। जो 16 डिबेट अब तक मेरा हो चुका है, जो आया वो मुँह के बल गिरा।
वेद को जीतना इतना आसान काम नहीं है। मैं तो साफ शब्दों में मेरा दो टूक कहना है, हम रजिस्टर यानी स्टैम्प पेपर में लिखा पढ़ी करके हम डिबेट करेंगे। मुझे अपने में मिलाओ या मुझ में मिलो, मेरे सवालों का जवाब दो, ईसाई और मुसलमान बना लो, और ना जवाब देने की दशा में सत्य सनातन वैदिक धर्म को स्वीकार करो। और मैं वैदिक धर्म को स्वीकार सत्य के आधार पर ना करवा पाया तो फिर मेरा भी नाम बदल देना, मेरी तो खुली किताब है। तो मैं ये निवेदन कर रहा हूं कि ईश्वर को लोगों ने जाना कहाँ और जानने का प्रयास कहाँ किया, और जो ईश्वर के बारे में जानकारी देते हैं तो लोग उसको कहते हैं ये रूढ़िवाद, ये रूढ़िवादिता का प्रचार करते हैं। वह ईश्वर जो आंख के सामने जो देखने की वस्तु नहीं है, जो उसको हम देख नहीं सकते, उसको क्यों माने? अरे वो आंख, ईश्वर तो बहुत दूर की चीज है। हम देखते कब हैं, खाते पीते चलते फिरते कब है? जब हमारे अंदर में आत्मा है। आज तक धरती पर है कोई माई का लाल जो अपनी आत्मा को ही देखा हो? तो क्या इसको बिना देखे नहीं मानना चाहिए? क्या नहीं मानते कि आत्मा हमारे शरीर में है या नहीं है? तो ये सब बेतुकी बातें हो रही है भाइयों। मैं आप लोगों को जो समय दिया था, ये पास्टर ज्ञानी चंद को और पास्टर कैरी को जवाब देने के लिए, फिर मैं निवेदन कर रहा हूं कि परमात्मा ईश है, ईश, ईश नहीं। अर्थात जो ईशावास्यमिदम शब्द आया है वेद में, वो परमात्मा के लिए आया है। और ये लोग ईसा ये कह रहे हैं कि तुम्हारा जो ईश बोल रहे हो वही ईसा है। अरे मूर्खो, तालव्य और दंतसा का फर्क ही तुम्हें मालूम नहीं। <laughs> तालव्य और दंतसा में अंतर है, जिसको मैं बोला कि शव के माने है मुर्दा और सब के माने है समूह। इसलिए सच्चाई को जानो, और हो सके तो मेरे सामने घुटने टिक कर कुछ दिन बैठ लो, पढ़ लो, जान लो, समझ लो, उसके बाद प्रचार करना। मेरी खुली चुनौती आज मैं सुबह लिख करके भी दिया पास्टर ज्ञानी चंद को कि और डिबेट के लिए मेरी खुली चुनौती है, मेरे सवालों का जवाब दो, मुझे बना लो, और जवाब न देने की दशा में वैदिक धर्म को स्वीकार करो। और विश्व के आंगन में एक ही धर्म है जिसका नाम सत्य सनातन वैदिक धर्म है, बाकी सब मजहब है। मजहब, मजहब का अर्थ धर्म नहीं होता, मजहब व्यक्ति विशेष के द्वारा चला, द्वारा चलाया जाता है और धर्म ईश्वर प्रदत्त है। मैं पूछना चाहता हूं कि सूरज किन के द्वारा है? किसी इंसान ने बनाया? सूरज ईश्वर प्रदत्त है। जब सूरज ईश्वर प्रदत्त है जिस तरीके से, इसी तरीके से धर्म भी ईश्वर प्रदत्त है। लेकिन आश्चर्य की बात यह है, ये कितने शातिर लोग हैं, देखिए किस तरीके से कह रहे हैं। ये इस्लाम वाले कह रहे हैं कि अल्लाह ने तौरात दी, ज़बूर दी, इंजील दिया, फिर उसके बाद कुरान दिया। क्यों बदलना पड़ा? सूरज को क्यों नहीं बदला? वो अल्लाह वालों, जरा ये तो बताओ।
अल्लाह को सूरज बदलना नहीं पड़ा, चंद्रमा बदलना नहीं पड़ा, आकाश पाताल जितना जो कुछ भी है प्रकृति के अंदर में उसको बदलना नहीं पड़ा, और कुरान बदलना पड़ा, ईश्वरीय ज्ञान बदलना पड़ा। इसलिए केवल इतना ही नहीं, मैं दावा के साथ एक प्रमाण और दे रहा हूं। आप एक छोटा पौधा लीजिए आम का और एक इमली का, और दोनों को बिल्कुल कंबाइन कर दीजिए, बांध दीजिए और लगा दीजिए जमीन में। तो क्या आम की जो तासीर है वो इमली में आ सकेंगे? नहीं। क्यों? यही काम परमात्मा का है, तुम्हारा अब्बा भी नहीं कर सकेगा यही काम को। समझ रहे ना? इमली की जो खटास है वो आम में नहीं है। ये सच्चाई है, ये यथार्थ है। इस सत्यता को जानो। क्यों? कि हम मानव तभी कहला पाएंगे, उससे पहले मानव कहलाने के हकदार हम नहीं हैं। इसीलिए बहुत जल्दी में जितना समय मैं दिया था वो समय पूरा हो गया। मेरा सत्संग नौ बजे से शुरू होना है, सब लोग आ चुके हैं। मैं सबका आभार व्यक्त करता हूँ। और राहुल विक्की जी और मनीष जी और ये जितने भी लोग जुड़े हैं, मनीष ये देखिए गुजराती भाषा में लिखा है, गुजरात में भी हमारे बहुत सारे मित्र मंडली हैं। बाबू हरीश जी, देखिए हरीश जी ने कुछ और लिखा है, गुरु जी बोलने की आवश्यकता नहीं है, हम तो कर्म कर ही रहे हैं। जी बिल्कुल, वो तो मैं बोला भी कि बोलने की आवश्यकता है, हम दो चार लोग हम मिल करके इस काम को अगर ना करते होते तो इन हिंदुओं को मोमबत्ती जलाकर ढूंढना पड़ता। हरीश बाबू ये भी याद रखिएगा कि हम हो या मैं हूं, राहुल हो, और ये जितने भी हमारे बच्चे काम कर रहे हैं, ये केवल और केवल सत्य सनातन वैदिक धर्म के लिए काम कर रहे हैं, निजी कोई स्वार्थ नहीं है। या आराम से घर बैठ करके काम कर सकते हैं, अपना काम, निजी काम। लेकिन टीस ये है कि हमारे हिंदू घराने के लोग ईसाई और मुसलमानों के हाथ लुटने ना पाए, यही चिंता सता रही है। और मैं तो पैंतीस साल काटा हूं इसी में, इसलिए मैं सबका शुक्रगुजार हूं, सबका आभार व्यक्त करता हूं। और राहुल जी ने बहुत, ये हरीश बाबू ने बहुत खूब लिखा, ठीक लिखा, आपकी वैदिक वाणी रूपी अमृत रस वचन सुनने आए हैं। जी हरीश बाबू बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारे पंकज जी भी बड़े हमारे पुराने साथी हैं, पंकज जी हमारे हमेशा हमारे साथ रहते हैं। और मेरे इस लाइव वीडियो को पंकज जी लिख रहे हैं कि पंडित जी सबको कहिए कि सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद पंकज बाबू आपको, सैनी साहब।
अल्लाह और यहोवा के बारे में तुलनात्मक तुलनात्मक तार्किक अध्ययन के लिए पंडित जी के साथ हाँ मैं आप क्लास लेने वाला हूँ और वो क्लास चलाएँगे अमेरिका वाले। अमेरिका वालों ने मुझे ये प्रस्ताव दिया है कि पंडित जी सप्ताह में एक क्लास इस तरीके से लिया जाए कि हम लोग करें। तो ये सारा काम मैं तैयारी में लगा हूँ उसकी और ये इतना बोलना था, इस पादरी कैरी को जवाब देना था, इसलिए मैंने थोड़ा सा आप लोगों के सामने आप लोगों का समय लिया और आप लोग इतने जल्दी में जुड़ गए हैं क्योंकि आप लोग तो रोज़ाना इसी उत्सुकता को लिए बैठे रहते हैं कि पंडित जी कब आ रहे हैं। तो मैं अपने वादे के मुताबिक थोड़ा समय लिया आप लोगों का और लिया नहीं, मैं अपना भी दिया हूँ। तो ड्रॉ चल रहा है। इसलिए फिर बाकी बातें कल करेंगे। आज हमारे पास यहाँ सत्संग में मैं बैठा हूँ और बड़े दूर दूर से लोग आए हैं अपना घर का काम काज छोड़ करके। मैं इन सब का शुक्रिया अदा करते हुए अपने वाणी को यहीं पर विराम दे रहा हूँ। बाकी बातें कल करेंगे। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।